इसी मौसम में जो है यहाँ पर राखी जो है बांधी जाती थी और कजलैया भी इसी महीने में होता था करके वो कहते हैं। कभी कभार जाके वो आवाज़ हमें कभी सुनाई देती तो तब जाके हमें जो है यहाँ पर माँ मिलती करके वो कहते हैं। कभी कभी क्या है, माँ के न रहने का जो एक सोच है अगर दिमाग में आ जाता तो बहुत ही वह डर जाते थे। नमस्कार, मैं हूँ Harshita, Hindi lecturer, Vidhyaashram college, Mysore. आज हम first semester BCom, BBA, BCA के जो HINDI पाठ्यक्रम है उसके जो कथा परिक्रमा है उसमें से जो NAIL CUTTER कहानी है उसको आज हम देखेंगे। NAIL CUTTER कहानी को देखने से पहले हमेशा की तरह हम उसके जो लेखक है उनका परिचय यहाँ पर देखेंगे। देखिए, NAIL CUTTER कहानी के लेखक है उदय प्रकाश जी। उदय प्रकाश जी का जन्म छत्तीसगढ़ के सीतापुर गांव में 1 जनवरी 1951 में होती है। एमए तक की शिक्षा प्राप्त करने के बाद ये पत्रकारिता के तरफ मुड़ते हैं। पूर्वाग्रह, दिनमान, नवभारत टाइम्स आदि पत्रिकाओं में ये सह संपादक के काम भी करते हैं। इनकी प्रमुख रचनाएं कुछ इस तरह है: NAIL CUTTER, पाल गोमरा का स्कूटर, दरियाई घोड़ा, सुनो कारीगर, अबूतर कबूतर, रात में हारमोनियम आदि इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। प्रस्तुत जो इनकी कहानी जो है आपकी पाठ्यक्रम में दी गई है, NAIL CUTTER, ये इनकी क्या है, एक निजी कहानी है, निजी जीवन से संबंधित कहानी है। इसमें लेखक जो है अपनी ही माँ के संबंध में जो यादें हैं वह लिखते जाते हैं। माँ ही एक ऐसे इंसान है जो हर एक व्यक्ति के जीवन में जो है एक प्रमुख भूमिका निभाती है। स्पेशली अगर वो छोटे बच्चे हैं तो क्या है, माँ की जो यहाँ पर स्थान है उनके जीवन में वही सब कुछ होती है। बचपन में तो माँ ही क्या है, बच्चों का संसार होती है। तो ऐसे बचपन में माँ के सिर्फ अगर ना होने का अगर हम सिर्फ उसके बारे में सोचेंगे भी तो क्या है, जीवन में एक खाली जगह सा जो है हमें महसूस होती है। सिर्फ हम उसे सोचेंगे तो ही क्या है, इतना दर्द हो उठता है। तो ऐसे में लेखक ने अपनी माँ के बारे में ही, अपनी माँ से संबंधित कुछ ऐसे जो प्रमुख यादें हैं उन्हीं को यहाँ पर वो याद करते हुए इस कहानी को लिखते जाते हैं। तो यहाँ पर इस कहानी के केंद्र बिंदु हम कह सकते हैं कि क्या है, पारिवारिक संवेदना, संबंधों में जो जीवंतता और एक संवेदना जो है यहाँ पर जो है इस कहानी में हम देख सकते हैं। तो अपनी ही माँ के बारे में इस कहानी में वो लिखते जाते हैं। तो NAIL CUTTER इस कहानी का शीर्षक उन्होंने क्यों रखा है ये अभी मैं पहले आपको नहीं बताऊंगी, बाद में क्या है आपको ही खुद जो है समझ में आ जाएगा।
कि यहाँ पर अपनी माँ से संबंधित कुछ यादों को ही यहाँ पर वो क्या है लिखते जा रहे हैं। तो NAIL CUTTER क्यों, इसके बारे में हम अंत में जो है यहाँ पर चर्चा करेंगे। अभी फिलहाल जो है हम कहानी का प्रारंभ करेंगे। कहानी के प्रारंभ से पहले यहाँ पर अगर हम इस कहानी में अगर पात्र देख सकते हैं, देखिए प्रमुख पात्र जैसे मैंने यहाँ पर कहा, सिर्फ लेखक जो है अपनी माँ के बारे में यहाँ पर वो कहते जाते हैं। लेखक जो है बचपन में अपनी माँ से संबंधित जो यादें हैं उसके बारे में वह कहते हैं। तो इस कहानी में हम सिर्फ एक लेखक और माँ को ही देख सकते हैं। तो कहानी का प्रारंभ कुछ इस तरह से होती है। सावन में घास और वनस्पतियों के हरे रंग में हल्का अंधेरा सा घुला होता है। हवा भारी होती है और रात तरल। मैं नौ साल का था। देखिए यहाँ पर वो कह रहे हैं कि मैं नौ साल का था। ये तब की बात वो बोल रहे हैं जब लेखक यहाँ पर नौ साल के थे। वो सावन की जो महीना था, तो इसीलिए सावन की जो मौसम है उसका वर्णन वो करते हैं। कैसे करते हैं? सावन में घास और वनस्पतियों में कुछ क्या है यहाँ पर हरे रंग में एक हल्का अंधेरा जो है यहाँ पर रहती है करके वो कहते हैं। और बारिश की बूंदें जो है यहाँ पर वो क्या है सतह पर तैरती रहती है और हवा भारी होती है और रात तरल। एक पहले वो किस तरह से कहानी का प्रारंभ करते हैं, सावन की जो मौसम है उसका वर्णन वो करते हैं। हवा भारी रहती है, बारिश की बूंदें पर सतह पर तैरती रहती है और सभी पत्ते और घास में हरे, उसके जो हरे रंग में एक अंधेरा जो है यहाँ पर छाई रहती है करके। इसके बाद वो कहते हैं कि उस समय मैं नौ साल का था। उस समय लेखक नौ साल के थे। इसी मौसम में जो है यहाँ पर राखी जो है बांधी जाती थी और कजलैया भी इसी महीने में होता था करके वो कहते हैं। कजलैया मतलब देखिए यहाँ पर गेहूं के जो कोमल पत्ते घास होते हैं उसे कजलैया कहते हैं। एक प्रथा है यहाँ पर उस कजलैया को जो है यहाँ पर बहनें जो है अपनी भाई को जो है उनके कानों की तरफ यहाँ पर रखते हैं। उसके बदले में वो उनको क्या है कुछ पैसे जो है देते हैं, कुछ एक रस्म है। तो कजलैया भी इसी समय होती है और राखी भी इसी समय बांधी जाती है। और उसके साथ साथ जो है यहाँ पर गोबर की जो है सात बहनें जो है यहाँ पर बनाई जाती है। और यहाँ पर दानों के लाई और दूध जो है दोनों में भरकर क्या किया जाता था, वह जो लेखक है अपने बचपन की यादें वो बोल रहे हैं। नाग पंचमी के दिन में वो क्या है यहाँ पर जो सांपों के जो बिल है उसे ढूंढते हुए वह जाते थे। यहाँ पर कहते हैं सांपों की बाबिया को ढूंढते हुए हम थाली को हाथ में पकड़े सभी तैयार करके क्या है जाते थे नाग पंचमी में दूध जो है वहां पर छोड़ने के लिए। इस तरह वो क्या है अपनी बचपन की जो यादें हैं, कुछ जो रस्में हैं उनको यहाँ पर वो याद करते हैं।
तो पहले सावन के महीने का वर्णन करते हैं, उसके बाद जो है यहाँ पर कुछ रस्मों का, कुछ तीज त्योहार का वर्णन जो है यहाँ पर वो करते हैं। और वो कहते हैं आगे कि हरिहरी का जो अमवास है वो भी क्या है इसी समय में होता था। तो मैं बांसों की एक बड़ी झिंडी बनाकर क्या है उस पर चढ़ जाता था और वहीं पर क्या है खेलता था करके वो कहते हैं। इस तरह अपने बचपन की कुछ यादों को पहले वो क्या है उसको याद करते हुए लिखते जाते हैं। फिर बाद में वो कहते हैं कि माँ दक्षिण की ओर के कमरे में रहती थी। बम्बई के टाटा मेमोरियल अस्पताल से उन्हें ले आया गया था। सिर्फ अनार का रस पीती थी। वे बोलने के लिए अपने गले में डॉक्टरों द्वारा बनाई छेद में उंगलियां रख लेती थी। वहां पर ट्यूब लगी थी, उसी ट्यूब से वे सांस लेती थी। देखिए अभी सावन के जो मौसम है उसका वर्णन करते हुए और तीज त्योहारों का अपने बचपन के कुछ यादों को वह ताज़ा करते हुए अपनी माँ के बारे में, जिस तरह पहले ही बताया था, इस कहानी की केंद्रीय संवेदना जो है वो क्या है, संबंधों की सजीवता या फिर अपनी माँ को याद करते हुए वो लिखते हैं करके। तो अभी वो अपनी माँ के बारे में यहाँ पर कहते हैं। देखिए इसी सावन के मौसम में, इसी सावन के मौसम में जो है उनकी माँ बीमार थी। वो अपनी जीवन की जो आखिरी पलों को वह जी रही थी। तो ऐसे में उनकी माँ की स्थिति उस संदर्भ में कैसी थी जब लेखक नौ साल के थे, सावन का महीना था। देखिए माँ क्या है, घर की दक्षिण की ओर कमरे में वह रहती थी और उसके बाद क्या है टाटा मेमोरियल अस्पताल से क्या है उन्हें अभी घर को ले आया गया था। अस्पताल से अभी डिस्चार्ज करके क्या है उसी समय उनको घर ले आया गया था। देखिए माँ जो है यहाँ पर सिर्फ अनार का रस पीती थी और क्या है बोलते समय वो अपने गले के पास जो है एक ट्यूब जो है डॉक्टरों द्वारा एक छेद बनाकर जिसमें एक ट्यूब वहां पर डाल दिया गया था उस पर उंगली रखकर वह बात करती थी। शायद ही क्या है यहाँ पर माँ को बातें करने में बहुत ही तकलीफ जो है होता होगा करके यहाँ पर लेखक अपनी माँ के बारे में कहते हैं, क्योंकि उसी ट्यूब से गले में जो छेद डॉक्टरों द्वारा बनाई गई थी उसी ट्यूब से क्या है वह सांस लेती थी। अगर वह बोलना चाहती है तो वही क्या है उसी से एक आवाज जो है, एक पतली सी एक आवाज जो है यहाँ पर एक मशीन सी आवाज जो है निकल कर आती थी करके यहाँ पर वो अपनी माँ के बारे में कहते जाते हैं। आगे वो अपनी माँ के बारे में इस तरह कहते हैं कि माँ को बोलने में दर्द बहुत होता हुआ होगा, इसीलिए बहुत कम ही बोलती थी। देखिए माँ को बोलने में बहुत दर्द होता होगा, इसीलिए माँ क्या है जब से बीमार पड़ी थी तब से वह ज्यादा जो है बोलती नहीं थी, स्पेशली जब से वह अस्पताल से क्या है वापस लौटी तब से तो वह ज़्यादा क्या है बोलती ही नहीं थी। देखिए उस यंत्र जैसी आवाज़ में हम माँ की पुरानी आवाज़ खोजने की कोशिश करते, कभी-कभी उस असली माँ और माँ जैसी आवाज़ का कोई एक अंश हमें सुनाई पड़ जाता, तब माँ हमें मिलती जो हमारी छोटी सी स्मृति में होती थी। देखिए अभी भी वो माँ के ही वर्णन करते हुए कहते हैं कि जब से वो टाटा मेमोरियल अस्पताल से लौटी थी, जब से क्या है उनके गले में वो जो एक छेद करके ट्यूब जो है वहाँ पर डाल दिया गया था, उसी से वह सांस लेती थी। जब से वह बीमार पड़ी है तब से क्या है यहाँ पर उनको क्या है बोलने में बहुत ही दिक्कत होती थी। तो इसी में हमें पता चलती है माँ जो है और उनके जीवन की आखिरी दिन जो है उसका वर्णन यहाँ पर लेखक जो है कर रहे हैं। तो ऐसे में माँ सिर्फ अनार का रस ही पीती थी, ज्यादा कुछ खाती नहीं थी। और क्या है वह बोलने में बहुत दिक्कत होने के कारण बहुत ही कम बोलती थी, बहुत ही कम बातें जो है वह बोलती थी। अगर कभी कभार वह कुछ बोल भी देती तो उनकी आवाज़ किस तरह से होती, उनकी आवाज़ जो है बहुत ही पतली सी और मानो एक मशीन सी आवाज़ है उनके मुंह से वह निकलती। तो देखिए लेखक यहाँ पर कहते हैं कभी-कभी हम क्या है माँ की उस यंत्र जैसी आवाज़ में हमारी असली माँ जैसी जो आवाज़ है उसे कभी हम ढूंढा करते थे, कभी-कभार जाके वो आवाज़ हमें कभी सुनाई देती तो तब जाके हमें जो है यहाँ पर माँ मिलती करके वो कहते हैं। देखिए यहाँ पर एक लेखक नहीं, एक छोटा सा बेटा जो है अपनी माँ के बारे में यहाँ पर कह रहा है। एक 9 साल का जो बेटा है अपनी माँ के बारे में यहाँ पर कह रहा है। ऐसे ही हमें यहाँ पर महसूस होती है ना कि एक लेखक नहीं, एक बेटा यहाँ पर अपनी माँ के बारे में, वो भी एक छोटा सा बच्चा जो है यहाँ पर कह रहा है। ऐसे क्या है यहाँ पर बहुत ही सरलता से वो यहाँ पर जो यादें हैं उनके बारे में लिखते जाते हैं कि क्या है आप अब के बारे में नहीं, उस समय के बारे में जब लेखक 9 साल के थे तो उनको किस तरह यहाँ पर महसूस हुआ होगा कि जब माँ जो है यहाँ पर वो पहले की तरह बोल नहीं पाती है, एक माँ जो है अपने बेटे को यहाँ पर पहले की तरह प्यार नहीं कर पा रही, अपने बेटे से पहले की तरह बात नहीं कर पा रही है, तो एक 9 साल के लड़के का जो मन है कितना यहाँ पर तड़पा होगा, किस तरह उसको महसूस हुआ होगा। यही कुछ जो अंश है यहाँ पर हम देख सकते हैं कि देखिए यहाँ पर कह रहे कि क्या है हम माँ की उस यंत्र जैसी आवाज़ में जो है माँ की पहले जैसी जो आवाज़ है उसे ढूंढते रहते थे। कभी कभार तो वह हमें हमारे कानों पर पड़ती तो तब जाके हमें हमारी माँ मिलती करके।
तो कितना तड़पा होगा ना उस मासूम बच्चे का दिल उस संदर्भ में। तो आगे वो कहते हैं कि माँ ज्यादा बोल नहीं पाती थी, मगर वो सब कुछ सुनना चाहती थी। क्या है, गले में जो मशीन या फिर जो भी यहाँ पर ट्यूब डाल दिया गया है उसकी वजह से वो बोल नहीं पाती है, ज़्यादा उसे तकलीफ होती है, मगर वो सब कुछ अच्छे से सुन सकती है, उसे महसूस कर सकती है। इसीलिए क्या है, वो सब कुछ यहाँ पर सुनना चाहती थी। जिस तरह यहाँ पर बच्चे जो है घर में खेलते हैं, चिल्लाते, एक दूसरे से लड़ते झगड़ते हैं, तो बहुत ही व्याकुलता से वो सभी जो है माँ सुनती थी। और आगे वो अपनी माँ के बारे में कहते हैं कि उनके सिर्फ आंखें बची थी, जिन्हें देखकर मुझे उम्मीद बनती थी कि माँ कहीं जाएगी नहीं, मेरे पूरे जीवन भर रहेंगी। मैं हमेशा के लिए उनकी उपस्थिति चाहता था, चाहे वे चित्र की तरह या मूर्ति की तरह ही रही आए और ना बोले। देखिए, उस समय में जब लेखक 9 साल के थे, वो एक मासूम बच्चा जो है अपनी माँ के बारे में क्या सोचता था। सिर्फ माँ की आंखें ही बची थी का अर्थ यहाँ पर क्या है, माँ जो है यहाँ पर लगभग बहुत ही क्या है, दुबली पतली यहाँ पर हो गई थी। अभी माँ की आवाज भी पहले की तरह नहीं आ रही है, अभी माँ से पहले की तरह बातचीत भी नहीं हो पा रही है। और क्या है, अभी माँ पहले की तरह उठ नहीं सकती है, चल नहीं सकती है, खा नहीं सकती है। तो ऐसे में अगर सिर्फ माँ की आंखें ही है, उसी से क्या है, उन्हें एक हिम्मत मिलता था। माँ की आंखों से ही तो क्या है यहाँ पर उस छोटे से बच्चे को या फिर उन बच्चों को यहाँ पर हिम्मत मिलती थी। तो लेखक कहते हैं मुझे हिम्मत उन्हीं आंखों से मिलती थी कि माँ मुझे छोड़कर कहीं नहीं जाएगी। इसका अर्थ यहाँ पर सोचिए, माँ बाकी जो शेष है सब कुछ निर्जीव सा एक हो गई थी। माँ माँ जो है उस समय एक निर्जीव सा वहां पर बन गई थी। सिर्फ उनकी आंखों में ही क्या है, थोड़ी सी वो जो रोशनी है यहाँ पर बची थी। माँ की उन्हीं आंखों को देखकर क्या है यहाँ पर वो छोटा सा बच्चा, मतलब जो लेखक है जब वह 9 साल के थे, तो वो सोचते थे कि क्या है, माँ मुझे छोड़कर कहीं नहीं जाएगी, वो हमेशा मेरे साथ ही रहेंगी। उस समय वह ये चाहते थे कि क्या है, माँ हमेशा चाहे इसी तरह एक मानचित्र की तरह ही अगर या फिर एक मूर्ति की तरह ही रहेगी तो भी काफी है, मगर वो मेरे साथ हमेशा रहे। एक बच्चे का मन इस तरह यहाँ पर चाहता था। शायद आप लोग समझ पा रहे हो कि एक 9 साल के जो बच्चा है उस उम्र में तो माँ ही क्या है, एक बेटे के संसार जो है, बच्चों की संसार जो है होती है।
तो ऐसे में एक बेटे का जो मन है क्या चाह रहा है यहाँ पर, चाहे माँ इसी तरह बिस्तर पर ही क्यों ना लेटी रहे, चाहे वह कुछ बोल ही ना पाए, चाहे वह कुछ बोले या फिर ना बोले, इसी तरह ही सी तो सही, एक मानचित्र की तरह ही, एक चित्र की ही तरह या फिर एक मूर्ति की तरह ही क्यों ना हो, मगर हमेशा माँ मेरे साथ रहे। ऐसे वो जो मासूम दिल है वह चाहता था। किसका मासूम दिल? लेखक का। इसी तरह माँ रहे और वो जो हिम्मत है, माँ मुझे छोड़कर कहीं नहीं जाएगी, वो जो हिम्मत है पर लेखक को माँ की आंखों से ही मिलती थी। तो एक मासूम बेटे का मन कितना तड़पा होगा हम यहाँ पर सोच सकते हैं। देखिए यहाँ पर लेखक अपनी माँ के बारे में आगे यहाँ पर वो क्या कहते हैं यहाँ पर, तो अभी माँ जो है सिर्फ उनकी आंखें ही बची थी जिसमें एक रोशनी थी, जिसके कारण उनको एक हिम्मत मिलता था कि माँ कहीं छोड़कर नहीं जाएगी। तो ऐसे ही कभी-कभी तो क्या है, लेखक बहुत ही डर जाते थे। देखिए कभी-कभी बहुत डर जाता था और रोता था। अपने जीवन में अचानक मुझे कोई खाली जगह जो है, बिल्कुल खाली जगह दिख जाती थी। यह बहुत डरावना होता था। माँ के ना रहने का या फिर माँ के साथ ना होने का जो एहसास है, कभी-कभी इसे सोच कर भी, कभी-कभी क्या है, माँ के ना रहने का जो एक सोच है अगर दिमाग में आ जाता तो बहुत ही वह डर जाते थे। वह जो मासूम बच्चा है 9 साल का, वह तो बहुत बार जो है रो भी पड़ा था। देखिए यहाँ पर वो कहते हैं मैं रोता भी था। कभी कभार अचानक ही क्या है, मेरे जीवन में एक खाली सी जगह जो है अगर मुझे महसूस होती तो वो जो सोच है क्या है, वो जो पल है बहुत ही डरावना होता था। हर एक के जीवन में ना, सिर्फ वो तो छोटा सा बच्चा है 9 साल का, लेखक उस समय में छोटे से बच्चे थे, सिर्फ तभी नहीं, हर कोई क्या है अपनी माँ के न होने के बारे में अगर वह सोचेंगे भी तो कांप उठ जाते हैं। मगर ये सच सबको पता है कि हर किसी को क्या है यहाँ पर ये संसार छोड़कर जाना ही है। ये सच जो है सबको पता है कि संसार छोड़कर हर किसी को जाना ही पड़ता है, कोई भी यहाँ पर शाश्वत नहीं है। फिर भी ये जानते हुए भी अगर बड़े-बड़े ही क्या है माँ के ना होने के बारे में सोचकर कांप उठते हैं, रो पड़ते हैं, तो वो तो छोटा सा बच्चा था 9 साल का, तो वो जो मासूम सा जो दिल है उसका दिल कितना सहमा होगा, डरा होगा। कभी-कभार लेखक उस उम्र में बहुत बार रो भी चुके हैं। तो इसके बारे में वो कहते हैं। बाद में वो कहते हैं कि ऐसे ही क्या है, बहुत बार जो है मैं रो पड़ा हूँ।
और एक दिन ऐसे ही चल रहा था कि माँ जो है, माँ ने मुझे बुलाया करके वो कहते हैं। एक दिन ऐसे ही चल रहा था कि माँ ने मुझे बुलाया। उस दिन घास का रंग बहुत ही गहरा था और बादल बहुत थे और हवा में एक भारीपन सा था। हवा में एक क्या है, भारीपन सा था। तो उस समय एक दिन मुझे जब माँ बुलाती है तो मैं उनके पास चला गया और माँ ने क्या है, मुझे अपनी जो दाएं हाथ है उसे दिखाया। तो मैं देखते ही समझ गया, माँ की दाएं हाथ की जो सबसे छोटी उंगली है उसके बगल वाली जो उंगली है उसे सूर्य की उंगली भी कहते हैं। तो उस उंगली के जो नाखून है पर थोड़ा सा उखड़ गया था और मैं समझ गया। देखिए 9 साल का बच्चे ही थे उस समय में, तो उनको उसी समय समझ में आ जाता है क्या करना है करके। तो यहाँ पर लेखक खुद कहते हैं कि मैं समझ गया और NAIL CUTTER लाकर माँ की पलंग के नीचे फर्श पर बैठ गया। NAIL CUTTER से लगी रेती से मुझे उनकी उंगली का नाखून घिसकर बराबर करना था। माँ यही चाहती थी। वह NAIL CUTTER पिताजी इलाहाबाद से लाए थे। कुंभ के मेले से लौटने पर 2 साल पहले NAIL CUTTER में नीचे कांच का एक सितारा बना था। देखिए यहाँ पर वो क्या कह रहे हैं अभी, जैसे माँ एक दिन उन्हें बुलाती है अपने पास तो अपने हाथ ऐसे दिखाती है, तो क्या है बिना कुछ बोले ही यहाँ पर बेटा जो है समझ जाता है, क्योंकि जो सूर्य की उंगली है दाएं हाथ की, उसकी जो नाखून उकड़ गई होती है। तो वह क्या करते हैं, तुरंत जाकर, तुरंत जाकर NAIL CUTTER लेकर आते हैं, तुरंत जाकर NAIL CUTTER लेकर आते हैं और माँ की पलंग की बगल में क्या है, नीचे फर्श पर जमीन पर वहां बैठ जाते हैं। और माँ की जो उंगली है उसके जो नाखून है उस रेती से क्या है उनके नाखून को यहाँ पर क्या है साफ करना था, ठीक करना था। तो यहाँ पर लेखक क्या है, मतलब वो जो बच्चा है 9 साल का, वह काम जो है करना प्रारंभ कर देता है। क्या करते हैं वहां पर, वो नाखून को क्या है बराबर करते हैं। जो NAIL CUTTER है उसके बारे में यहाँ पर वो इस संदर्भ में कहते हैं, जो NAIL CUTTER है उसने क्या है पिताजी ने लाया था। कहाँ से? उस NAIL CUTTER को पिताजी ने कुंभ के मेले से लाया था। कुंभ के मेले से जो है यहाँ पर उस NAIL CUTTER को लाया था पिताजी ने। तो उस NAIL CUTTER के छो एक छोर में जो है यहाँ पर क्या है, कांच का एक जो नक्षत्र है वह बनी हुई थी। देखिए वो कांच का सितारा बना था उसमें करके वो कहते हैं। कितनी यहाँ पर वो उस NAIL CUTTER के बारे में भी यहाँ पर वो इतनी बारीकी से उसका वर्णन वो करते हैं। देखिए वो आगे कहते जाते हैं कि माँ की उंगलियां बहुत पतली हो गई थी, उनमें रक्त नहीं था, पीली सी त्वचा, पतंगी कागज जैसी, पीली भी नहीं, जर्द और बेहद ठंडी। ऐसा ठंडापन दूसरी बेजान चीजों में होता है, कुर्सियों, मेजों, किवाड़ों या साइकिल के हैंडल जैसा ठंडापन। देखिए जैसे ही लेखक जो है वहां पर माँ की जो नाखून जो है साफ करके उसे ठीक करने के लिए वहीं पर बैठ जाते हैं NAIL CUTTER लेकर, तो तब वो अपनी माँ की जो हाथ है ऐसे पकड़ते हैं। तो यहाँ पर कहते हैं माँ की उंगलियां बहुत ही पतली हो गई थी, बहुत ही बेजान सा वह हो गई थी, शायद ही उन हाथों में क्या है, रक्त नहीं था। और देखिए यहाँ पर पीली सी त्वचा, पतंगी कागज जैसी, उनकी क्या है यहाँ पर जो हाथ है बहुत ही पीला पड़ चुका था, जैसे पतंगी कागज होती है वैसे। और उनके हाथ जो है वहां पर बहुत ही ठंडे थे, उनके हाथों में वो वजन ही नहीं था। माँ के हाथ जो है अचानक इतनी हल्के से क्यों हो गए, उसमें भारीपन ही नहीं था। माँ के हाथ जो है एक तो बहुत ही पतली हो गई थी और क्या है पतंगी कागज जैसा क्या है वह बहुत ही पीला जो है हाथ पड़ चुके थे और उसमें भार ही नहीं था, उन हाथों में भार ही नहीं था, बहुत ही क्या है पर हल्का जो है उनका हाथ था। इसीलिए इसी के संदर्भ में लेखक कहते हैं शायद ही क्या है माँ के हाथ में वो जो भार नहीं है ना, शायद ही वह भार जीवन का होता होगा। हाथ में जो भार होता है शायद वह भार, वो जो वजन है, वह वजन क्या है, वो जो भार है जीवन का होता होगा। फिलहाल क्या है वह पृथ्वी जो है उसे खींचती होती है, शायद वह उसने खींचना छोड़ दिया हो। क्यों ऐसा बोल रहे हैं यहाँ पर, शायद ही जो है उनकी वही आखिरी जो पल है रहा होगा। अभी उनमें जीवन बहुत ही कम है, इसीलिए उनकी हाथ जो है, हाथ में उनके हाथों में भारीपन नहीं है और उनके हाथ पीले पड़ चुके हैं और बहुत ही ठंड भी पड़ चुके हैं। तो एक 9 साल का जो बेटा है उस समय उनके साथ जो यहाँ पर वक्त गुजारते हुए माँ के साथ बैठा रहता है। तो लेखक क्या करते हैं उस समय, माँ की जो नेल से उसे भी कट करके उसे सभी जो साफ है करते हैं। तो पूरे 1 घंटे तक जो है लेखक अपनी माँ के साथ बैठते हैं उस दिन। पूरे 1 घंटे तक जो है लेखक अपनी माँ के साथ उस दिन बैठते हैं। वो क्या है, उनकी सिर्फ एक उंगली नहीं, हाथ और पाँव की उंगली जो है उन्हें साफ करते हुए, उन्हें बराबर करते हुए क्या है पूरे 1 घंटे का वक्त जो है वहाँ पर वो बिताते हैं।
इसी समय में क्या होता है, माँ जो है कुछ बोलना चाहती है, अपने बेटे से कुछ बोलने के लिए जाती हैं, मगर लेखक जो है यहाँ पर उन्हें वही चुप करा देते हैं, क्योंकि बेटे को तो यहाँ पर ये पता था कि माँ को बोलने में तकलीफ होती है और ये भी पता था कि माँ जो है क्या बोलना चाहती है। देखिए उस संदर्भ में माँ जो है अपने बेटे के सिर पर ऐसे जो हाथ है वह क्या है सहलाती है। तो जैसे ही माँ बेटे के बालों पर हाथ सहलाती है, नेल कट सभी करने के बाद, उसे साफ करने के बाद माँ क्या करती है, लेखक के सिर पर जैसे ही हाथ सहलाती है वो कुछ बोलने के लिए जाती है। तभी देखिए लेखक वहां पर उनको चुप करा देते हैं। क्यों? क्योंकि वे बोलती तो पूछती कि मैं सिर से क्यों नहीं नहाता, बालों में साबुन क्यों नहीं लगाता, इतनी धूल क्यों है और कंघी क्यों नहीं कर रखी है। देखिए यहाँ पर लेखक को पता था कि अगर माँ उनसे कुछ बोलेगी तो वह क्या बोलेगी। देखिए जैसे ही वह लेखक के सिर पर हाथ सहलाती है, वो बोलने के लिए जाती है, उन्हें पता चल जाती है कि वो बोलती तो वो यही पूछती कि क्या है, सिर पर क्यों नहीं नहाया और बालों पर क्या है साबुन क्यों नहीं डालते हो, बालों को अच्छे से धोते क्यों नहीं हो और क्या है बालों पर कंघी क्यों नहीं किया है, बाल ऐसे बिखरे से क्यों है और बालों में इतना धूल क्यों है। शायद ही माँ यही सभी बातें जो है मुझसे पूछती करके यहाँ पर लेखक कहते हैं। मतलब उनको पता चल जाता है माँ क्या कहने के लिए जाती थी करके। तो माँ के साथ वक्त बिताने के बाद जो है अभी रात होती है, तो रात का एक वर्णन जो है यहाँ पर वो करते हैं। मतलब उस पूरे रात जो है बारिश जोरों से क्या है पड़ रही थी और हवा में जो है बहुत ही भारीपन था, बहुत तेज हवा चल रही थी और बारिश भी जो है, क्योंकि एक तो सावन का महीना है और बारिश होने का जो एक आवाज़ है उसका ही एक अलग गंभीरता जो है होती है करके वो कहते हैं। तो उस पूरे रात हवा बहुत ही तेजी से चल रही थी, बारिश भी बहुत ही तेजी से हो रहा था। तो ऐसे में देखिए यहाँ पर सुबह पाँच बजे आंगन में गांव की औरतें रो रही थी। सुबह सुबह पाँच बजे को ही आंगन में जो गांव की औरतें हैं वह रो रही थी। वह रोना नहीं था, विलाप था, वह विलाप था। पता नहीं माँ रात में नींद में ही खत्म हो गई, माँ खत्म हो गई। देखिए शायद ही जब लेखक NAIL CUTTER लेकर उनके पास जाते हैं, उनके हाथ जब देखते हैं तो उनके हाथ में जो है यहाँ पर उनके हाथ इतना ठंडा जो है पड़ चुका था, इतनी जो पीला है वह पड़ चुका था। और जिस तरह वो कहते हैं उस हाथ में जो है एक क्या है, वजन ही नहीं था। कहाँ है वह वजन, कहाँ है माँ के हाथों का वह भार? शायद ही वह जीवन का भार था करके इसीलिए लेखक ने यहाँ पर उसके बारे में जो है बताया था। क्योंकि सुबह सुबह ही क्या है, 5 बजे ही यहाँ पर सारी औरतें जो है, गांव की औरतें आंगन में बैठकर रो रही थी। शायद ही वह रोना नहीं, विलाप था, दुख था। वो दुख प्रकट क्यों कर रहे थे? क्योंकि जो माँ है वह रात में नींद में ही खत्म हो चुकी थी। नींद में ही खत्म होने का अर्थ यहाँ पर क्या है, वह सोते सोते ही क्या है, परलोक सुधार गई। फिर आगे वो कहते हैं कि मैंने फिर कभी उनके घिसे हुए नाखून नहीं देखे। मैंने उस रात सोने से पहले अपनी तकिए के नीचे वह NAIL CUTTER रख दिया था। उसे मैंने बहुत खोजा, बल्कि आज तक कई वर्षों बाद भी, लेकिन वह कभी नहीं मिला। वह पता नहीं कहाँ खो गया। हो सकता है वह किसी बहुत ही आसान सी जगह पर रखा हुआ हो और सिर्फ मेरे भूल जाने के कारण वह मिल नहीं पा रहा हो। मैं अक्सर उसे खोजने लगता हूँ। देखिए, अभी सुबह सुबह ही जो घर के सामने जो विलाप जो है, दुख जो है, गांव की औरतें जो है यहाँ पर प्रकट कर रही थी, जो रो रहे थे, तो उसी समय जो है माँ जो है गुजर जाती है। शायद ही नींद में ही क्या है वो परलोक सुधार जाती है। तो ऐसे में यहाँ पर लेखक कहता है कि मैंने उस दिन के बाद मैंने कभी माँ को ही नहीं देखा, मैंने फिर से कभी माँ की जो घिसे पिटे नाखून है उसे नहीं देखा और ना ही उस NAIL CUTTER को। उस दिन रात को, उस दिन रात को मैं उस NAIL CUTTER को अपने तकिए के नीचे रखा था, मगर पता नहीं वह NAIL CUTTER कहाँ चला गया। इतने बरस बाद भी, मतलब इतने वर्षों के बाद भी मैं अभी भी उसे ढूंढता ही रहता हूँ, मगर वह मुझे मिलता ही नहीं है। शायद ही वह किसी सरल, बहुत ही आसानी से जगह में उसे रखा हुआ होगा, मगर क्या है, सिर्फ मेरे भूलने से वह क्या है, मिल नहीं रहा होगा। इस तरह से वो यहाँ पर कहते हैं। देखिए अभी ये जो बातें हैं, यहाँ पर जो बात यहाँ पर हम देख सकते हैं कि मैंने फिर कभी उनके घिसे हुए नाखून नहीं देखे। उसके घिसे हुए नाखून नहीं देखे, ये एक लेखक नहीं, एक बेटा जो है, एक 9 साल का बेटा जो है यहाँ पर कह रहा है। मतलब उस वक्त जो है उनको किस तरह लग रहा होगा जब वह सिर्फ 9 साल के थे।
जब माँ उन्हें छोड़कर चली जाती है तब वह सिर्फ 9 साल के थे। उसे माँ के जाने से पहले एक दिन पहले क्या है वो माँ के साथ वक्त बिताते हैं, उनके नाखून से भी साफ करके क्या है यहाँ पर उनके साथ वक्त बिताते हैं। तो सुबह उठते ही माँ नहीं है, शाम को जो माँ उनके साथ थी अभी सुबह उठते ही माँ नहीं है, तो उस 9 साल के लड़के को वहाँ पर किस तरह महसूस हुआ होगा। इसीलिए वही 9 साल का लड़का बहुत ही मासूमियत से ये बात कह रहा है यहाँ पर कि उसके बाद मैंने माँ के घिसे पिटे नाखून ही नहीं देखे। तो यहाँ पर क्या है, हमें लेखक से ज्यादा जो है एक 9 साल का लड़का जो है यहाँ पर वो सभी यादें जो है कह रहा है। इस तरह से हमें बहुत सारी जगह पर हमें इस तरह लगता है कि क्या है वो एक दुख जो है, एक संवेदना जो है यहाँ पर वह प्रकट कर रहे हैं। देखिए माँ के जाने से पहले जो है वो सिर्फ माँ के ना रहने की जो सोच है उसे सोचकर ही उसकी जो खालीपन है अपने जीवन में एक खाली जगह को महसूस करके ही वो कितनी बार रोकर बैठे थे। अब तो सच में माँ उनके साथ नहीं है। देखिए हमेशा क्या होता है, जब कोई मनुष्य जो है हमारे साथ जो व्यक्ति रहते हैं उनके जाने के बाद, इस दुनिया से जाने के बाद सिर्फ उनकी यादें ही हमारे साथ रह जाती हैं। स्पेशली वो यादें जो हम उनके आखिरी पलों में हम उनके साथ बिताते हैं, और उसके साथ साथ जो वस्तु जो है रहते हैं, जिन वस्तुओं का उपयोग वह करते हैं, वही क्या है यादों में रह जाते हैं। तो उस NAIL CUTTER, अभी आपको यहाँ पर पता चल गया होगा कि लेखक ने इस कहानी की शीर्षक जो है NAIL CUTTER क्यों रखी है, क्योंकि यही एक वस्तु थी, NAIL CUTTER ही एक वस्तु थी जिसके कारण से बेटा जो है माँ के साथ अपनी जो उनकी आखिरी पलों में उनके साथ रहता है। इसीलिए क्या है इस कहानी के शीर्षक NAIL CUTTER करके रखते हैं। देखिए यहाँ पर वो कह रहे हैं कि उस NAIL CUTTER को मैं अभी भी ढूंढ रहा हूं मगर वह नहीं मिल रहा है। शायद ये सिर्फ NAIL CUTTER की बात नहीं कर रहे, अपनी माँ की यादें, अपनी माँ की बातें जो है वह कर रहे। शायद ही उनकी आंखें जो है, उनका मन जो है माँ को ढूंढता है मगर माँ मिलती नहीं है। और उसके साथ साथ गांवों की वो सभी यादें, जैसे कहानी के प्रारंभ में वो कहते हैं, जिस तीज त्योहार की जो बातें जो है वह करते हैं, जिन रस्मों की बातें जो वह करते हैं, वो सभी क्या है शायद अभी सिर्फ याद बनकर ही रह चुके हैं। वो सभी क्या है यहाँ पर ढूंढने के बाद भी अभी वह मिल नहीं पा रहे हैं। इस तरह लेखक जो है इनकी जो कहानी की केंद्रीय संवेदना जो है वो क्या है, संबंधों में जो जीवंतता जो लाने की जो एक प्रयास यहाँ पर लेखक ने किया है उसमें वह सफल होते हैं।
बहुत ही सफलतापूर्वक क्या है, अपनी माँ से संबंधित जितनी भी यादें जो है आखिरी पलों में जो उनके साथ उन्होंने बिताया था, उन सभी यादों को बहुत ही सफलतापूर्वक और क्या है बहुत ही हृदयस्पर्शी रूप से उसका चित्रण करने में लेखक यहाँ पर सफल हुए हैं। धन्यवाद।